गाइस आज मैं आप लोगों को ऐसे दो चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ जो आपके पौधों में ग्रोथ और फ्लावर्स दोनों ही बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में लाने वाला है और बहुत ही अच्छा ग्रोथ भी आने वाला है। तो दो वो दो चीज़ है हॉर्न मिल और बोन मिल। हॉर्न मिल कुछ इस तरीके का दिखता है, अगर आप देख पा रहे हैं, और ये बोन मिल जो है वो इस तरीके का दिखता है। अब मैं कुछ हॉर्न मिल के बारे में आपको बता देता हूँ। ये नाइट्रोजन रिच होता है। अगर आपके पौधे में ग्रोथ नहीं हो रहा है तो ग्रोथ ये ला देगा, क्योंकि ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है पौधों को। और नॉर्मली ये हर एक पौधे में आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ऑर्गेनिक है। अगर ये, हालाँकि ये नॉन वेज है, अगर आपको ये पसंद नहीं तो इसका नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका अल्टरनेट भी बता दूँगा। आप ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइए। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही tips और ट्रिक्स मैं आपको देते रहूँगा जो आपके काम में आएगा गार्डनिंग में, और ये ऑथेंटिक गार्डनिंग है। हालाँकि जो मैं बता रहा था हॉर्न मिल के बारे में कि जो भी पौधा हो, नॉर्मली हमारे गार्डन में कुछ फाइकस होते हैं, कुछ सिर्फ लीव्स वाले प्लांट होते हैं, या फ्लावरिंग वाले प्लांट की बात नहीं कर रहा मैं, सिर्फ लीव्स वाले जिसमें सिर्फ ग्रोथ की ज़रूरत पड़ती है। तो उस केस में ये फर्टिलाइज़र जो है ये बहुत काम आने वाला है। ये ग्रोथ बहुत अच्छा देता है, नाइट्रोजन रिच होता है। तो नाइट्रोजन की कमी की वजह से पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, उस टाइम आप इसको यूज़ कीजिए। ये गर्मियों में भी यूज़ कर सकते हैं, हर वक्त बारह महीने यूज़ कर सकते हैं। डॉर्मेंसी में थोड़ा सा कम कर दीजिए, क्योंकि डॉर्मेंसी में फर्टिलाइज़र्स लेने के लिए उनके पास जो है एनर्जी नहीं होती है प्लांट्स में, इसीलिए उस टाइम थोड़ा सा कम कर दीजिए। हालाँकि अब मैं बोन मिल के बारे में बता देता हूँ। तो ये मेरे पास जो है ये है स्टीम्ड बोन मिल। अब स्टीम्ड बोन मिल किस काम आता है? स्टीम्ड बोन मिल में फॉस्फोरस होता है, कैल्शियम होता है, और भी कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि पौधों को हेल्प करते हैं कलियाँ ग्रो, कलियाँ लाने के लिए और उन कलियों को खिलाने के लिए भी अच्छे शेप में। हालाँकि कलियाँ आने के बाद उसको खिलने का जो ताकत है वो भी ये देता है, मतलब कि कैल्शियम। तो कैल्शियम की कमी भी नहीं होनी चाहिए, ये इंश्योर करता है स्टीम्ड बोन मील। ये भी नॉन वेज है। अगर इसका भी आपको अल्टरनेट चाहिए तो मैं नेक्स्ट वीडियो में, जैसे कि मैंने कहा, मैं आप लोगों को बता दूंगा। अब मैं दिखा देता हूँ इसको देना कैसे है। सो ये देखिए, मैंने सारे पॉट्स की गुड़ाई कर ली है। हालांकि इसमें ऑलरेडी मैंने हॉर्न मिल बोन मिल दे दिया है इस वाले में, और अभी इसमें देना बाकी है। अब इसमें कैसे देना है, ये देखिए मैंने एक स्पून ये हॉर्न मिल लिया है। अब इसको मैं गुड़ाई करने के साइड में ऐसे करके दे दूँगा, और ये आपको इवनिंग के वक्त करना है, कुछ इस तरीके से चारों ओर आपको दे देना है। देने के बाद इसी के ऊपर एक और चम्मच आप बोन मिल दे दीजिए। ये देखिए मैंने ये स्टीम्ड बोन मिल ले लिया है। अब मैं अब इसके ऊपर उसी तरीके से, जिस तरीके से मैंने हॉर्न मिल दिया था, उसी तरीके से ऐसे छिड़क छिड़क के चारों ओर ये भी दे दूंगा, ताकि ये अपना काम कर पाए। और फिर इस यहाँ पर रुक नहीं जाना है, आपको शाम को ही ये करना है और शाम को ही पानी भी देना है।
ये अब आज दे के कल सुबह दे रहे हैं, ऐसा नहीं होता। और कड़ी धूप है, उस टाइम ही नहीं देना। देखिए यहाँ शाम होने को आया है, सूरज डूब गया है, तब मैं ये काम कर रहा हूँ। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। और मैंने सारे गुड़ाई कर लिया और मैं सारे पौधों को एक ही टाइम पे देता हूँ ताकि डेट भी मेरा जो है फिक्स रहे। तो इसीलिए आप इसको फॉलो कीजिए, रिजल्ट ज़रूर मिलेगा आप लोगों को। और ऐसे ही सुपर ट्रिक्स और टिप्स के लिए, गार्डनिंग टिप्स और ट्रिक्स के लिए और ऑथेंटिक गार्डनिंग के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो लोग फेसबुक में देख रहे हैं वो प्लीज़ फॉलो कर लीजिए। और रील्स भी आते रहता है तो इंस्टाग्राम में भी आप मुझे फॉलो कर लीजिए। इंस्टाग्राम में आप मुझे डीएम भी कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा।